Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, MCC MBBS bds admission के लिए Counselling में बहुत बड़ा चेंजेस हो गया है इस बार, और वो चेंजेस ये है कि पहले हम first round में ही अपग्रेड का ऑप्शन दे सकते थे, लेकिन अभी first round में भी अपग्रेड का ऑप्शन दे सकते हैं और second राउंड में भी अपग्रेड का ऑप्शन दे सकते हैं, यानी कि थर्ड राउंड तक seat को अपग्रेड कर सकते हैं। इसके बाद stray vacancy round होगा। तो MCC ने अपना information bulletin 2023 के लिए जारी कर दिया है और इसमें ये सारी चीजें बताई हैं। तो एक बार information bulletin आप भी डाउनलोड करके इसको रीड कर सकते हैं। 2023 में क्या चेंजेस हुए हैं मैं आपको यहाँ पर सिंपल लैंग्वेज में बता देता हूं। तो information bulletin डाउनलोड करने के लिए आप MCC की वेबसाइट पर यहां से डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे ही information bulletin डाउनलोड करेंगे, इस 65 पेजेस के information bulletin में वो सारी बातें लिखी हैं जो 2022 में भी लिखी गई थी, लेकिन कुछ चेंजेस इस प्रकार से हुए हैं। इसमें जो first round होगा उसमें चेंजेस ये है कि first round में Result आने के बाद पहले डॉक्यूमेंट अपलोड नहीं होते थे, लेकिन इस बार से डॉक्यूमेंट अपलोड होंगे, first round का Result आ जाएगा और जिन कैंडिडेट को seat अलॉट हो जाएगी। तो first round में तो बस इतना ही चेंजेज है, यानी कि first round में जिन कैंडिडेट को seat अलॉट होगी उसको डॉक्यूमेंट्स अपलोड करना है MCC के पोर्टल पर और उस कॉलेज में जाकर के रिपोर्ट करना है। रिपोर्ट करने के बाद ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स और fees डिपॉजिट करनी है। अपग्रेड का ऑप्शन देना है अगर कोई कैंडिडेट अपग्रेड लेना चाहता है तो। अपग्रेड का ऑप्शन देने के बाद आप second राउंड में पार्टिसिपेट कर सकते हैं, आ, लेकिन अगर अपग्रेड का ऑप्शन नहीं देते हैं तो आपकी Counselling यहीं एंड हो जाती है, यानी कि आप आगे पार्टिसिपेट नहीं कर पाएंगे। अब इसमें जो first round के बाद आपने seat ले ली, second राउंड में registration करने की जरूरत नहीं है। second राउंड में वही कैंडिडेट registration करेंगे जिन्होंने पहले first round में registration नहीं किया था। second राउंड में registration करने के बाद चॉइस फिल दोबारा से होगी और second राउंड में चॉइस फिल करने के बाद अगर seat अलॉट हो जाती है तो आपको MCC की वेबसाइट पर डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने हैं first round की तरह। उसके बाद कॉलेज में जाकर के second राउंड की seat कॉलेज में जाकर के आपको ज्वाइन करनी है ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स के साथ में और fees डिपॉजिट करनी है। वहां पर एक सबसे बड़ा इस बार के लिए चेंज ये हुआ है कि आप second राउंड में भी अपग्रेड का ऑप्शन दे सकते हैं। यानी कि आप second round ज्वाइन करने जा रहे हैं तो second राउंड से थर्ड राउंड के लिए अपग्रेड का ऑप्शन दे सकते हैं। ये पहले ayush की Counselling में हुआ करता था, अभी MBBS, bds, BSc nursing की Counselling में भी ये चेंज हो चुका है। यानी कि आप second राउंड की seat ज्वाइन करने जा रहे हैं, ज्वाइन कर ली है, वहां पर आप अपग्रेड का ऑप्शन दे सकते हैं। अब जिन कैंडिडेट्स ने first round में seat ज्वाइन नहीं किया था, seat अलॉट हो गई थी, उनको कोई नुकसान नहीं है, first round फ्री एग्जिट है। लेकिन जिन कैंडिडेट्स ने first round की seat ज्वाइन की थी और second राउंड में उन्होंने अपग्रेड का ऑप्शन दिया था, second राउंड में उनकी seat अपग्रेड हो गई है, तो उनको first round की कॉलेज में जाकर के वहां रिजाइन देकर के रिलीविंग लेटर लेकर के second राउंड की कॉलेज में admission फॉर्मेलिटीज पूरी करनी होगी, वहां ज्वाइन करना होगा। ये रूल्स हैं second राउंड के। अब इसमें अगर किसी कैंडिडेट्स को second राउंड में seat अपग्रेड नहीं की है, नहीं हुई है उसकी, तो first round वाली seat उसकी एज it is रहेगी second राउंड में, उसको दोबारा से जाकर के रिपोर्ट करने की जरूरत नहीं है। लेकिन अगर किसी को first round में seat अलॉट हो गई, उसने ज्वाइन नहीं किया, तो second राउंड में वो first round की seat को क्लेम नहीं कर सकता है। अब इसमें जिन कैंडिडेट्स ने first round में registration नहीं किया था वो second राउंड में registration कर सकते हैं। first round में कर लिया, second राउंड में करने की जरूरत नहीं है। वो अभी जिन्होंने फर्स्ट में और second में registration किया है वो थर्ड राउंड में भी पार्टिसिपेट कर सकते हैं। लेकिन अगर जिन कैंडिडेट्स की seat अपग्रेड नहीं हुई है, मान लो किसी ने first round में admission ले लिया, second राउंड में उसने अपग्रेड के लिए डाला, second राउंड में उसकी अपग्रेड नहीं हुई है और वो चाहता है कि वो seat को छोड़ना चाह रहा है, उसको second राउंड यानी first round वाली seat को छोड़ना चाह रहा है, तो जैसे ही second राउंड का Result डिक्लेयर हो जाएगा उसके दो दिन बाद तक MCC द्वारा एक डेट डिक्लेयर की जाएगी और उस डेट तक फर्स्ट वाली seat को छोड़ सकते हैं आप। ये रूल है second राउंड के। तो इस बार second राउंड में जो रूल चेंज हुआ है वो ये है कि second राउंड में भी आप अपग्रेड का ऑप्शन दे सकते हैं, बाकी सारे रूल्स वही हैं पिछले बार वाले। अब बात करते हैं हम थर्ड राउंड की।
थर्ड राउंड में जिन कैंडिडेट्स को second राउंड में seat अलॉट हुई थी या first round में seat अलॉट हुई थी, अपग्रेड का ऑप्शन डाला था, अगर उनकी थर्ड राउंड में seat अपग्रेड हो जाती है तो प्रीवियस कॉलेज में जाकर के वहाँ से रिलीविंग लेटर लेकर के थर्ड राउंड की कॉलेज को ज्वाइन करना है। ये है थर्ड राउंड के लिए रूल। अब इसमें कैंडिडेट्स ने अगर फर्स्ट और second राउंड में जिनको seat नहीं मिली है उनको दोबारा से registration करने की जरूरत नहीं है। थर्ड राउंड में फिर से फ्रेश registration होते हैं, जिन्होंने पहले registration नहीं किया है वो registration कर सकते हैं। थर्ड राउंड में फ्रेश चॉइस फिल होगी और इसमें भी Result के बाद में डॉक्यूमेंट्स अपलोड होंगे अगर जिन कैंडिडेट को seat मिल गई है और थर्ड राउंड में seat मिल गई है, अपग्रेड उनकी हुई है, तो फिजिकल रिपोर्टिंग ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स के साथ में वहाँ पर करना है। second राउंड से वहाँ से रिलीविंग लेटर लेकर के, second राउंड की कॉलेज से रिलीविंग लेटर लेकर के आपको थर्ड राउंड की कॉलेज ज्वाइन करनी है। अब यहाँ पर एक ये है कि अगर किसी कैंडिडेट को थर्ड राउंड में seat मिल गई है और वो उसको रिजाइन करना चाहता है, वो उस seat को रिजाइन करना चाहता है, तो थर्ड राउंड की seat को वो रिजाइन तो कर सकता है, या फिर ज्वाइन नहीं करना चाहता है तो वो छोड़ तो सकता है, उसकी जो सिक्योरिटी मनी है वो फॉरफिट हो जाएगी और वो आगे के राउंड में पार्टिसिपेट नहीं कर सकता है। second राउंड में अगर किसी कैंडिडेट को seat अलॉट होती है और वो ज्वाइन नहीं करता है तो उसकी सिक्योरिटी मनी second राउंड में ही फॉरफिट हो जाएगी, वो थर्ड राउंड में फिर से सिक्योरिटी मनी डिपॉजिट करके पार्टिसिपेट कर सकता है। तो आप second राउंड की seat को छोड़ सकते हैं, आपकी सिक्योरिटी मनी फॉरफिट हो जाएगी, लेकिन आप आगे के राउंड में एलिजिबल रहेंगे। लेकिन second राउंड में अगर आपको, थर्ड राउंड में अगर आपको seat अलॉट हो जाती है तो उसको छोड़ेंगे तो आपकी Counselling आगे के आप पार्टिसिपेट नहीं कर सकते राउंड्स में और आपकी सिक्योरिटी मनी भी फॉरफिट हो जाएगी। अगर किसी कैंडिडेट को फ्रेश registration है थर्ड राउंड में और उसको seat अलॉट नहीं हुई है तो mop up round, sorry stray vacancy round में वो पार्टिसिपेट कर सकता है। stray vacancy round में कोई seat अपग्रेड नहीं होगी, फ्रेश अलॉटमेंट होगा। किसी भी कैंडिडेट को फ्रेश अलॉटमेंट होगा stray vacancy round में। तो ये थर्ड राउंड के रूल्स हैं। अभी stray vacancy round के रूल्स देख लेते हैं हम। Stray vacancy round final round होगा, जो stray vacancy round है फाइनल राउंड होगा, इसमें फ्रेश registration कर सकते हैं।
अब जिन कैंडिडेट्स ने पहले registration किया है उनको दोबारा से registration करने की आवश्यकता नहीं है, जिनको अभी तक कोई seat अलॉट नहीं हुई है। अब यहाँ पर mop up round, sorry stray vacancy round में एक बड़ा चेंजेस ये है कि पहले Deemed University का stray vacancy round concerned deemed university conduct करवाती थी, लेकिन अभी Deemed University का stray vacancy round भी MCC द्वारा कंडक्ट करवाया जाएगा। ये भी बहुत बड़ा चेंजिंग हो चुका है इस बार Counselling में। इसके बाद इसमें अगर कोई कैंडिडेट को stray vacancy round में seat अलॉट हो जाती है और वो उस पर ज्वाइन नहीं करता है तो सबसे बड़ा नुकसान ये होगा कि वो आगे दो साल के लिए नीट की Counselling में admission नहीं दे सकता है, वो नहीं ले सकता, यानी कि वो MCC की Counselling में admission नहीं ले सकता अगले दो साल के लिए। हो सकता है वो स्टेट में admission ले सकता है, लेकिन MCC की Counselling में वो दो साल तक admission नहीं ले सकता। अगर किसी कैंडिडेट को stray vacancy round में seat अलॉट हो जाती है और वो उसको ज्वाइन नहीं करता है तो, तो ये रूल चेंज हुए हैं इस साल के लिए। रूल्स मैंने बता दिए हैं, फिर भी मैं आपको एक बार समराइज करवा देता हूं। पिछले साल से इस साल के लिए रूल चेंज ये हुए हैं कि आप second राउंड में जिस कॉलेज को ज्वाइन कर रहे हैं उसमें अपग्रेड का ऑप्शन दे सकते हैं थर्ड राउंड के लिए। यानी पहले second राउंड तक अपग्रेड होता था, अभी थर्ड राउंड तक अपग्रेड होगा। यानी कि आप first round second राउंड की seat को भी आप mop up राउंड में अपग्रेड करवा सकते हैं, थर्ड राउंड में अपग्रेड करवा सकते हैं। mop up राउंड का नाम यहां से हटा दिया गया है, यहां थर्ड राउंड का नाम कर दिया गया है। दूसरी बात, जिन कैंडिडेट को second राउंड में seat अलॉट हो जाती है, ज्वाइन नहीं करते हैं, तो उनकी सिक्योरिटी मनी फॉरफिट हो जाएगी, जब्त हो जाएगी, लेकिन वो आगे की Counselling में फिर से सिक्योरिटी मनी डिपॉजिट करके पार्टिसिपेट कर सकते हैं। अब थर्ड राउंड में जिन कैंडिडेट को seat अलॉट हो जाती है वो प्रीवियस अलॉटेड कॉलेज से रिलीविंग लेटर लेकर के अपग्रेडेड कॉलेज में उसको जाना है और वहां ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स डिपॉजिट करने हैं। अगर वहां उस seat को वो रिजाइन करता है तो सिक्योरिटी मनी, या फिर ज्वाइन नहीं करता है तो सिक्योरिटी मनी तो फॉरफिट होगी ही, आगे की Counselling नहीं करवा सकता वो। और stray vacancy round में अगर कोई कैंडिडेट को seat अलॉट हो जाती है और वो उसको ज्वाइन नहीं करता है तो दो साल के लिए वो MCC की Counselling में पार्टिसिपेट नहीं कर सकता है वो। तो ये बड़े चेंजेस हुए हैं इस बार। Deemed University के लिए MCC Counselling करवाएगी stray vacancy round में, पहले कंसर्न्ड डीम्ड Counselling करवाती थी। फिर भी इन रूलिंग को आप देख सकते हैं, information ब्रोचर डाउनलोड करके ये चेक कर लें। अगर आप Counselling के बारे में जानकारी लेना चाहते हैं तो हमारी बुक डाउनलोड कर सकते हैं। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं या फिर हमारी वेबसाइट www.chopraeducation.in से भी डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे ही आप डाउनलोड करेंगे हम आपसे संपर्क कर लेंगे। इसमें चॉइस लिस्ट भी दी गई है 2023 के लिए, क्या आपको चॉइस करनी है, कैसे करनी है। Ayush veterinary state all India quota सभी के लिए बुक अवेलेबल है। तो मैं सोचता हूं ये आपके लिए काफी हेल्पफुल रहेगी। मिलेंगे नई जानकारी के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।